और अगली बड़ी खबर का रुख कर रहे हैं पंजाब सरकार के चार साल पूरे होने पर स्याम अमरिंदर सिंग ने लेखा जोखा पेश किया कैप्टन ने इस बात का दावा किया कि चार साल पूरे होने पार पंजाब सरकार ने नशे के बिजनिस की कमर तोड़ कर रख दी है पंजाब सरकार के चार साल का कारेकाल पूरा होने के मौके पर मुख्यमंत्री कैप्टन अमरेंदर सिंग ने चन्डिगण में एक प्रिस कॉन्फरेंस की और नरोवा पंजाब मतलब फ्रेश पंजाब का नारा दिया अपनी सरकार के चार साल के कारेकाल का पूरा लेखा जोखा भी पेश किया कैप्टन ने कहा है कि कुरोना के दोरान भी उन्हेंने पंजाब की एकनौमी को संभाला है और अब स्तिती सुधर रही है रिवेन्यू में लगतार बढ़ोत्री हो रही है रेत और माइनिंग बिजनस में भी सरकार को मुनाफा हो रहा है किसानों के मुद्दे पर बोलते हुए कैप्टन ने कहा कि पंजाब सरकार ने तीनों केंद्री किशी कानून रद किये हैं और किसानों की भलाई के लिए पंजाब सरकार विधान सभा में नए कानून लेकर आई है। विधान सभा में बिल पास होने के बाद पंजाब सरकार ने ये बिल गौर्णर को दे दिया है और अब इन बिलों की मंजूरी का इंतजार है। बतार कैप्टन अगर केंद्री किश्री कानून पास हो जाते तो पंजाब की किसानी परबाद हो जाएगी। कैप्टन ने कहा कि 1966 से हरित आटी से पहले से पंजाब में 38 सिस्टम चलता आ रहा है और समझ नहीं आ रहा कि इն सरकार पहले से चले आ रहा है पुराने सिस्टम को आखिर कर क्यों खत्म करना चाहती है पंजाब सरकार के चार साल पूरे होने पर कैप्टन ने ये भी दावा किया कि नशे के बिजनस की पंजाब सरकार ने पूरी तरह से कमर तोड़ दी है आपकी सेहत आपकी बात देखिए कैसे रहें फिट मेरे साथ खान पान, स्ट्रेस, डिप्रेशन पर अब जरूरी है बात मैं हूँ डॉक्र शिखा शर्मा टीवी नाइन डिजिटल पर देखिए मेरे साथ आप पिछ तो सब हिट